Hello friends, welcome to CKY education. दोस्तों आप सभी का स्वागत है CKY education में। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस टाइम वीडियो नहीं आ रहा था क्योंकि दिवाली और छठ पूजा था, इसी कारण हम गांव गए थे और इसलिए वीडियो नहीं आ रहा था, सॉरी। तो चलिए हमने ये सब टॉपिक कर रखा है, हमको करना है भारत के जलप्रपात, ठीक है। तो इसको स्टार्ट करते हैं। चलिए बताइए कि भारत के सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात आपका जोग गोरसप्पा बोलते हैं, जो कि कर्नाटक में स्थित है, यानी जोग जलप्रपात है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका विश्व विख्यात जोग या गरसोप्पा जलप्रपात किस राज्य में है? तो जैसा कि मैंने पीछे जस्ट बताया कि ये कर्नाटक में स्थित है, तो इसका आंसर क्या होगा? कर्नाटक। देख लीजिए आप, ये कर्नाटक के किस नदी पर है? तो शरावती नदी पर स्थित है, ठीक है। आगे देखिए, जोग या गरसोप्पा जलप्रपात का नया नाम क्या है? तो इसका नया नाम है आपका महात्मा गांधी जलप्रपात, ठीक है। आगे है जोग जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो जैसा कि मैंने पीछे ही बताया कि ये कहाँ स्थित है, तो कर्नाटक में और शरावती नदी पर है, ठीक है। अगला है धुआंधार, जैसे गोली चलती है धुआंधार, वैसे ही है धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा आपका नर्मदा नदी पर, ठीक है। नर्मदा जिसे रेवा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और यह भारतीय उपमहाद्वीप की पांचवी सबसे लंबी नदी है, ठीक है। इसे मध्य प्रदेश की जीवन रेखा भी कहा जाता है, हमने और इसे नदी वाले चैप्टर में पढ़ा दिया है, ठीक है। कपिलधारा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? कपिलधारा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो इसका आंसर होगा नर्मदा नदी पर, ठीक है। नेक्स्ट है शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो ये बीपीएससी का क्वेश्चन है और क्योंकि पूछा गया है 2011 में, ठीक है, सॉरी 2001 में एंड एसएससी 2011 में पूछा गया है। तो इसका आंसर होगा आपका कावेरी नदी डी पर, ठीक है। गोकक जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? गोकक जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो इसका आंसर होगा गोकक नदी पर, ठीक है। गोकक जैसा कि नाम है और ये गोकक नदी पर ही स्थित है। नेक्स्ट है हुंडरू जलप्रपात निर्मित है, मतलब कहाँ स्थित है, किस नदी पर स्थित है? तो हुंडरू की बात करें तो ये स्वर्ण रेखा नदी पर है, जो कि कहाँ है? झारखंड में है, ठीक है।
यह प्रपात झारखंड राज्य का प्रसिद्ध जलप्रपात है, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए दोस्तों, मैं इसके बाद लूसेंट का और सॉरी ये तो ऑब्जेक्टिव है, उसके बाद सब्जेक्टिव से क्वेश्चन निकाल कर इसको कराऊंगा, ठीक है। वैसे मैंने ये सब स्पीडी से निकाल कर, ठीक है, छटनी करके अपने चैनल पर डाला हूँ, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। भारत में किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नियाग्रा जलप्रपात के तौर पर जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा आपका चित्रकूट प्रपात, ठीक है। चलिए आगे देखिए, चलिए अब बताइए, इसको मिलान करना है, ठीक है। जोग, जो आपका जोग जलप्रपात कहाँ है? शरावती नदी पर है। वन का क्या हो जाएगा, सॉरी ए का होगा आपका, ए का होगा एक, ठीक है। शिव समुद्रम कहाँ है? बी। शिव समुद्रम कहाँ है? गोकक जल पर जलप्रपात कहाँ है? तो ये जो आपका ए सी हो गया और ये हो गया डी, डी का हो जाएगा चार, ठीक है। और उसके बाद आप देख सकते हैं धुआंधार जलप्रपात कहाँ है? तो धुआंधार है नर्मदा पर, ठीक है। तीन का क्या होगा? तीन का तीन, सी का तीन मतलब, ठीक है, और बी का और शिव समुद्रम का हो जाए हो जाएगा दो, ठीक है। एक दो तीन चार, ठीक है, मिला लीजिए आप। ऑप्शन नंबर डी में है, ठीक है, ए का वन, बी का दो, सी का तीन, डी का चार, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। अगला है एशिया का सबसे बड़ा जलप्रपात हुंडरू जलप्रपात किस जगह के पास है? एशिया का सबसे बड़ा जलप्रपात हुंडरू किस जगह पर स्थित है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए रांची, ठीक है। बीपीएससी 2002 में क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए क्वेश्चन क्या है, इंपॉर्टेंट है। दोस्तों प्लीज़ बताइए कि आप सभी में से कितने स्टूडेंट हैं जो बीपीएससी के फॉर्म भरे हुए हैं। वैसे मैं तो इस साल नहीं भरा हूँ, बट नेक्स्ट ईयर मैं भी भरूंगा, ठीक है। महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादक प्लांट कहाँ स्थित है? महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादक प्लांट कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर होगा जोग प्रपात, ठीक है। कहाँ स्थित है ये गलत दिया है, मतलब हाँ, मतलब इस जो महात्मा गांधी जल विद्युत है वो प्लांट जोग प्रपात है उसी मतलब उसका भी नाम है महात्मा गांधी जलप्रपात और यहीं पर ये स्थित है, ठीक है, शरावती नदी पर। अगला है गोकक प्रपात कीरा किस जिले में, यहाँ पर कीरा लिखा है, ठीक है, किस जिले में स्थित है? आरआरबी लोको पायलट के लिए है, 2002 का क्वेश्चन है, ठीक है। तो किस जिले में है तो आप देख सकते हैं बेलगांव में, ठीक है। बेलगांव में क्या हुआ था? तो बेलगांव में 1924 में महात्मा गांधी और वहाँ पर अधिवेशन किए थे, वहीं पर 1924 में वो कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे, ठीक है। ये भी कर्नाटक में स्थित है, ठीक है। ओह सॉरी, क्या हो गया, खत्म हो गया क्या? एशिया का सबसे बड़ा जलप्रपात, ठीक है, इसको फिर से देख लेते हैं थोड़ा। तो कहाँ है? तो हुंडरू जलप्रपात कहाँ है? तो रांची में है, ठीक है। महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादक प्लांट कहाँ स्थित है? तो शरावती नदी यानी जोग गोरसप्पा प्रपात पर। गोकक प्रपात किस जिले में स्थित है? तो बेलगांव में, ठीक है। राजा रानी रोरर और रॉकेट डैश से संबंधित है। राजा रानी रोरर और रॉकेट किससे संबंधित है? तो इसका आंसर होगा आपका कावेरी, सॉरी जोग प्रपात नदी पर, जोग प्रपात पर, ठीक है। काकोलत जलप्रपात बिहार के किस जिले में स्थित है? तो इसका आंसर होगा नवादा जिला में, ठीक है। सहस्त्र जलप्रपात कहाँ स्थित है? सहस्त्र जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो देहरादून में, ठीक है। नीलगिरी की पर्वत क्षेत्र में कौन सा जलप्रपात स्थित है? नीलगिरी की पर्वत क्षेत्र में कौन सा जलप्रपात स्थित है? तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, पायकरा। दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि मैं अब कल से और क्या बोलते हैं परसेंटेज का वीडियो आएगा, ठीक है, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आप लोग प्लीज़ उसे देखिए एंड अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। यदि आपकी मैथ कमज़ोर है तो आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं, आपकी मैथ स्ट्रांग हो जाएगी। नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में कौन सा जलप्रपात स्थित है? तो इसका आंसर होगा हो गया पायकरा, ठीक है। निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? शिव समुद्रम प्रपात। निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? तो इसका आंसर होगा गरसोप्पा प्रपात है, किस नदी पर है? तो ये स्थित है आपकी शरावती नदी पर, ठीक है। और ये सब गलती है, सॉरी ये सब सही है, ठीक है, और ये गलत है, ठीक है ना। और निम्नलिखित में कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? बताइए। जोग कर्नाटक में है, ओह, बैक का बटन क्लिक हो जा रहा है, ठीक है। इसको चलिए फिर से मैं आप वेट कीजिए। चलिए नेक्स्ट देखिए, और यहाँ पर आप देखिए निम्नलिखित में से कौन सा युग में सुमेलित नहीं है, तो बताइए। ये जो कर्नाटक में है, सही है। पापनाशम कहाँ है? धुआंधार मध्य प्रदेश में, जो नर्मदा नदी पर है, ये भी ठीक है। हुंडरू झारखंड में, ये भी ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये आंसर सही होगा, ये सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों देखिए, ये ईमो को ये लाइक करने को बोल रहा है, मैं नहीं बोल रहा हूँ, ईमो बोल रहा है आपका लाइक करें, एंड मैं बोल रहा हूँ इसे शेयर करें, ठीक है। और आप इसे अपने दोस्तों के पास व्हाट्सअप एंड फेसबुक पर शेयर करें। यदि चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दें। चलिए बाय, जय हिंद।